Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक ज़बरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर भारत और पाकिस्तान के रिश्तों में बहुत ही ज़बरदस्त नॉलेज और गहरी पकड़ रखते हैं। और ये दोनों चर्चा करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं Arzoo kazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं Point of View। हमारे साथ हैं जी Sajid Tarar साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, thank you so much. लेकिन सर आज खबर पे जाने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक खबर देती हूँ और वो ये कि भारत से शिवराज जी वॉलकर साहब एक हैं जो कि टीवी प्लेज में भी काम करते हैं, मूवीज में भी आते हैं और कमर्शियल्स में भी दिखाई देते हैं अक्सर, और उनसे मेरी बात हुई और वो आपके बहुत फैन।
मैं खासकर आरजू, मेरा उनको मेरा इंफॉर्मेशन उनसे शेयर कीजिएगा, मेरा बहुत बहुत नमस्कार उनको। बल्कि मैं देखें, अब मैं सारा कुछ भारत में आपको बताया, मैं आधा दिन तो भारत में होता हूँ, तो नमस्कारम कहूंगा और उनको दंडवत प्रणाम कहूंगा कि इतना प्यार करते हैं, खासकर वो भारत से। मैं आपका कर्जई हूँ, मकरूज हूँ। जब भी शिवराज जी आप आए, खासकर यूएस में मेरे मेहमान बने, मेरे साथ लंच डिनर करें, आप बेस्ड इन वाशिंगटन डीसी, तो आपकी मोहब्बतों की वजह से हम चल रहे हैं, वरना फिर देखें काफी एफर्ट करके आते हैं इंफॉर्मेशन, और खासकर मेरे लिए तो आप सारे के सारे इतने इंपॉर्टेंट होते जा रहे हैं कि I can tell you कि I can not live without you, matter of fact. And Bharat is, जिस तरह मैं कहता हूँ कि Bharat is my second home. Pakistan मेरी माँ है, भारत मेरी खाला है, मेरी मौसी है, and this is how I always feel like it. मैं हमेशा आरजू जी से कहता हूँ कि आधा दिन I live in India and आधा दिन I live in Pakistan, and this is how it's supposed to be. Matter of fact, हम इंडस वैली के बच्चे हैं सारे, हम इंडिया इंडस से निकला था, इंडस वैली कह रहे हैं, इंडस रिवर कह रहे हैं, उसी गांजीज के, we are children of it and we have to. मैंने हमेशा ये कहता हूँ कि आरजू 76 साल में 4 जंगें लड़ी हैं, एक दफा प्यार मोहब्बत को भी कोशिश करने में हरज नहीं है, क्योंकि this is the period, it is not for war. Modi साहब
और सर लगता है जब लोग बात करते हैं और जब लोग बताते हैं, आपकी वीडियोस का जिक्र करते हैं या मेरी वीडियोस का जिक्र करते हैं, तो बहुत प्यार होता है उसमें और बहुत ख्याल से।
बहुत है आरजू, मैंने तो आरजू भारत जाके अपनी आंखों से देखा है। मैंने तो कनाट प्लेस पे जब गया था तो पीछे मेरे लोग भागते थे सेल्फियों के लिए, और मैंने आपको बताया एयरपोर्ट पे जो स्कैनिंग करने वाले थे उन्होंने भी जब सेल्फियां बनाई मेरे साथ, और एक हरियाणा से थे, उन्होंने जिद की कि आप मेरे साथ लंच करो, मेरे साथ बैठो, कुछ खाओ पियो, और एयरपोर्ट पे जबरदस्ती। तो मैं अभी ये किस तरह ये सारे कर्जे उतार पाऊंगा, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। बट लेकिन I love them more, I love them. मैंने आज तक किसी को faith base, colour base, language base किसी को डिस्टिंग्विश नहीं किया। हम सब एक ही माँ के बच्चे हैं अगर देखा जाए, and I am going to keep loving. उसमें कुछ होते हैं लोग जो एक दूसरी दुनिया में मगन रहते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में दुनिया का हर मजहब मैं पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, समझने की कोशिश कर रहा हूँ। हर मजहब यही कहता है कि अगर कोई किसी फेथ में भी आपने कुछ अचीव करना है तो लोगों से प्यार करो, सेवा करो, एक दूसरे से मोहब्बत करो, सर्व करो। देखें, आप चाहे रमजान में आप इफ्तारी करा लें, लोग करते कराते हैं, आप लंगर देख लें गुरुद्वाराज में, आप उसके बाद हिंदुइज्म में देख लें तो जिस तरह वहां पे सेवा, सारे हर मजहब का मकसद यही है, सेवा है, प्यार से रहो एक दूसरे के साथ रिगार्डलेस। मैं कई लोग मैंने देखा है एक छोटी छोटी चीजों के ऊपर इतना भारत माता की जय के ऊपर लोगों को इतना कंट्रोवर्सी बना लेते, क्या हर्ज है यार, भारत माता है सब, भारत एक कंट्री माँ ही होता है, मादरे मिल्लत। मैं रोजाना कहता हूँ पाकिस्तान मेरी माँ है, मादरे मिल्लत है, तो भारत माता की जय कहने में क्या इतराज है? लोगों को पता नहीं छोटी छोटी चीजों पे इश्यूज क्यों बनाते हैं। Otherwise life is not worth it कि आप इसको इतना कॉम्प्लिकेट कर लें। Enjoy each other, love each other, regardless, beyond the faith and beyond the color and beyond the languages. And I have done it, matter of fact, and I enjoy it. I get so much energy out of it in return. जिस तरह आपने अभी शिवराज जी दिवाकर का बताया है, you made my day, मेरा आज सारा दिन अच्छा गुजरेगा और मेरे अंदर से शिवराज साहब के लिए दुआएं निकलती रहेगी। मैं तो आज तक उनसे मिला भी नहीं, लेकिन you made my day.
Thank you,
Thank you Shivraj ji, God bless you.
thank you so much sir. Sir हम बढ़े आज की न्यूज़ की तरफ और दो तीन न्यूज़ है। इमरान खान जो है थोड़ा बैकफुट पे गए हैं, उन्होंने कहा है, उनकी बहन अलीमा खान ने भी कहा है कि जी न्यूट्रल होने के लिए कहा है एस्टेब्लिशमेंट को, बात करने के लिए कहा है एस्टेब्लिशमेंट को। साथ ही जर्मनी में कुछ मस्जिद है वो बंद की गई हैं और मोदी जी की एक स्पीच है जो बहुत चल रही है आज।
देखिए, इसमें खासकर इमरान खान साहब के हवाले से इस वक्त उनको बावर होता जा रहा है कि 9 मई का जो वाकया है उससे बच नहीं पाएंगे। यहाँ पे इस वक्त कई खबरें चल रही हैं कि उनके ऊपर आर्टिकल 6 जो गद्दारी का केस है वो बनने वाला है। और खान साहब, यही वो खान साहब है जिन्होंने हफ्ता पहले खुद कन्फेशन किया था कि मैंने लोगों से कहा था कि मुझे अगर गिरफ्तार किया जाए तो तुम जाके तो फौज के ऊपर, जीएच के ऊपर चढ़ जाना, जाके खुद कन्फेशन किया। फिर उसके बाद दूसरे दिन उनको समझ आई कि ये तो मैंने गलती कर ली, उनके वकीलों ने समझाया, फिर यू टर्न मारते रहे।
और फिर इसी फौज के इसी साइफर पे ये इनको गद्दार कह कह के इन्होंने 64 जलसे किए, इनको मीर जाफर मीर सादिक कह कह के। तो अब और दूसरा एक सबसे बड़ा इशू खान साहब का ये है कि वो कोई मिच्योर नजर नहीं आते, सुबह कुछ कहते हैं शाम को कुछ और कहना शुरू कर देते हैं, लेकिन 3 दिनों के अंदर 3 दफा मिन्नतें समाजित कर रहे हैं। आज तीसरी भूल गई हैं आप। सबसे पहले तो गौहर साहब ने मिन्नतें की थी, फिर उसके उमर अयूब साहब ने मिन्नतें की थी, उसके बाद अलीमा बाजी ने मिन्नतें की थी, आज गंडापुर साहब ने न्यूट्रल की रिक्वेस्ट की है।
उमर अयूब।
न्यूट्रल बिलखसूस अब समझ नहीं आती, या तो कहते हैं ये चाहते हैं एस्टेब्लिशमेंट जानवर बन जाए क्योंकि खुद ये कहते रहे, बल्कि कुरान के हवाले देते रहे खान साहब। खान साहब ने कहा था कि आप, हमारा मजहब इजाजत नहीं देता किसी इंसान को भी कोई न्यूट्रल बन जाए, न्यूट्रल तो जानवर होता है। आज फिर ये कह रहे हैं 7 लाख फौजियों को कि तुम न्यूट्रल जानवर बन जाओ। मेरी तो समझ से बाहर है ये, हम किस डायरेक्शन पे जा रहे हैं। लेकिन जो खतरनाक बात पूरी दुनिया के लिए है वो ये है आरजू कि you are, आपने पता नहीं कहने को आपने कह रखा है कि हम अटामिक पावर है, और फिर अलीमा बाजी ने अगले दिन कहा है कि 80 से 90% जो पाकिस्तानी है वो पीटीआई के साथ इश्क में इन्वॉल्व है, उनको इश्क हो चुका है। और एक ऐसा शख्स है जिसको जो बिलीव करता है आज भी जिन्नात में, काले बकरों पे, काले जादू पे बिलीव करता है, सुबह कुछ कह के शाम को वो अपना माइंड चेंज कर लेता है। 3.5 साल उसने चलाया इसी तरीके से सारे मुल्क। अगर मजीद फ्यूचर में अगर उसको एटॉमिक पावर के एक्सेस दे दी जाए, दुनिया कितनी सेफ होगी। फिर दुनिया के लिए एक मसला होगा, सोचना होगा दुनिया को कि ये क्या ड्रामा है और इस ड्रामे को क्या करना है। बल्कि मैं ड्रामे की बात करनी थी इस पे, अगले दिन कारगिल का था, 25th anniversary थी, उसके ऊपर एक और कंट्रोवर्सल, यहाँ पे लोग मुसलसल इस चीज पे बात कर रहे हैं कि मोदी साहब ने थ्रेट दे दी है, लेकिन मोदी साहब थ्रेट ना दें तो क्या करें। आप ये बताएं कि कश्मीर के बॉर्डर पे कितने अटैक पिछले दिनों में एक महीने के अंदर हो चुके हैं, उनके कंसर्न है, उसका क्या करेंगे आप। फिर उसके बाद दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो मुझे पहली दफा खुद शॉक हुआ है, ये अभी मुझे I just came to know कि आपके सूबा सरहद केपीके के अंदर तालिबान के ऑफिसेज मौजूद हैं 5-6 शहरों के अंदर। आपका अपने पाकिस्तान पे कंट्रोल को नहीं है। ये केस क्यों नहीं दुनिया को बताते कि हम भाई हमसे नहीं हो रहा, ये हमने ये शुरू किया था, हमसे कंट्रोल नहीं हो रहा, हमारी मदद की जाए। लेकिन अब वो बात आपकी ये हो चुकी है, जिस तरह किसी ने कहा था शेर आया शेर आया, वो इतनी दफा शेर आया कह चुका था, लोग उस पर बिलीव करना छोड़ चुके थे। अब पता नहीं चलता लोगों को, यही पूरी दुनिया को पता नहीं चल रहा कि आइदर अभी भी आप उस चीज में इन्वॉल्व हैं या आप खुद मजबूर हो चुके हैं या आप ये चीजें आपके कंट्रोल में नहीं है। अब ये लोगों को इस चीज पे यकीन नहीं आ रहा है। ये एक बड़ी गंभीर किस्म की
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन और इनकी पॉजिटिव बातें आपको काफ़ी पसंद आएंगी, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ हमारे प्यारे देश भारत की तारीफ की बल्कि भारत को तो Sajid Tarar साहब ने अपनी मासी भी बता दिया। और एक बात की मुझे हैरानी है कि कैसे Sajid Tarar साहब ने ये कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने जो पाकिस्तान को धमकी दी है वो एकदम सही किया है, क्योंकि पाकिस्तान की खुद की ऐसी हरकतें हैं कि वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा, इसलिए प्रधानमंत्री मोदी की जो चेतावनी है उसको भी Sajid Tarar साहब ने सपोर्ट किया। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।